हम हैं राजेंद्र त्रिवेदी। कोनो विशेष परिस्थिति के कारण भैया रो कछु दिन के लाने जो प्रसारण रोको गो तो आप लोगन की सेवा में हाजिर नहीं हो पाए। आज से एक ही शुरुआत Bundeli chugli रेडियो की समाचारन की शुरुआत आप लोगन की सेवा में फिर से शुरुआत करी जा रही। तो आज की मुख्य खबरें हैं, जो बड़ी बड़ी खबरें हैं, वे आप लोगन का हम सुनवा रहे। सुनो आप उन्हें। संसद को मानसून सत्र चढ़ो पेगासस की भेंट। जो पेगासस हम आपका बता दें कि जो जासूसी फोन की जासूसी का बोलत है खा पेगासस, पेगासस ई मामले का लेके संसद के दो ही सत्र में भारी हंगामा भव लोकसभा में राज्यसभा में। हंगामा के कारण लोकसभा मंगलवार तक का स्थगित करी गई, उतई राज्यसभा की कार्रवाई पाँच बजे तक का रोक दी गई। पेगासस जासूसी मामला में किसान आंदोलन और मीडिया पे छापेमारी का लेके विपक्ष सरकार हमलावर है। सदन की कार्रवाई शुरू होते ही पेगासस मामले में विपक्षी नेता ने नारेबाजी करबो शुरू करो, एन हंगामा मचाओ, जिसे सदन की कार्रवाई जारी रखबो संभव नहीं हो पा रहा तो सदन स्थगित करने पड़ो। किसानन के समर्थन में राहुल ट्रैक्टर चला के संसद पहुंचे राहुल गांधी। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी किसानन के समर्थन में आज भैया दिखावे के लाने दुनिया खा भी ट्रैक्टर पे सवार भये, ट्रैक्टर चला के आए। वैसे कभू भी ट्रैक्टर चलाऊ तो नहीं देखे गए, लेकिन बस राजनीति है, जैसो कि सभी जने जानते थे कि राजनीति में सब करने आओ। और ने कही कि किसानन को संदेश लेके हम संसद जा रहे और सरकार खा किसानन की आवाज सुनने पर है, सरकार खा किसानन को हक ना हम छीनन देवी, उन्हें दबाव जा रहा हो जी को हम विरोध कर भी। उनके संगे भैया रणदीप सुरजेवाला हते, बीबी निवास श्रीनिवास को पुलिस ने हिरासत में ले लो। कृषि कानून खा लेके विरोध प्रदर्शन कर रहे कई कांग्रेस नेतन खा हिरासत में लोगो। इनके इनमें भैया रणदीप सुरजेवाला और बीबी श्रीनिवास भी शामिल हैं। सुरजेवाला ने कही कि बीजेपी सरकार हमारे कांग्रेसी नेत-, नेतन खा हिरासत में ले रही।
तो हम तो जो कह रहे कि हमें सौ साल के लाने गिरफ्तार कर लो, लेकिन काले कानून खां वापस ले लो, ऐसा रणदीप सुरजेवाला ने कही। अब भैया जब दूसरी खबर है, कर्नाटक से बड़ी खबर आ रही, येदियुरप्पा को इस्तीफा। जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री है थे बी एस येदियुरप्पा, उनको इस्तीफा हो गो। कर्नाटक की राजनीति में इन दिनन उथल पुथल बहुत तेजी से मची है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा को आज यानी सोमवार खा विधानसभा में इस्तीफा देवे को ऐलान करो। उके बाद राजभवन पहुंच के उनने राज्यपाल थावरचंद गहलोत को अपनो इस्तीफा सौंप दो। हम आपका बता दें कि येदियुरप्पा ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा ऐसे समय में दो कि जब आज कर्नाटक की भाजपा सरकार के दो साल पूरे भए हैं। ऐसे में हर कोई की नजर इस बात पे है कि अब भाजपा राज की कमान की खां सौंप है, की खां मुख्यमंत्री बना है। उतना नई दिल्ली में कर्नाटक के नए सी एम खां लेके बैठक हो रही, जिसमें पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद हैं। कर्नाटक के मुख्यमंत्री पद की रेस में सबसे पहले नाम जो आ रहा वो है प्रहलाद जोशी, बी एल संतोष, लक्ष्मण सवदी और मुरुगेश निरानी को नाम प्रमुखता से लव जा रहा। सूत्रन के हिसाब से अगर बताएं तो भाजपा जल्दी कर्नाटक में पर्यवेक्षक भेज है और नए मुख्यमंत्री के शपथ लेने तक बी एस येदियुरप्पा कार्यवाहक सीएम बने रहे हैं। मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देवे को ऐलान कर भाई येदियुरप्पा ने कही कि उन्हें कर्नाटक के लोगन के लाने अब बहुत काम करने और सभी जनन का हमें मेहनत करने हैं कर्नाटक के लाने और हम करबो चाहत। येदियुरप्पा भावुक हो गए इस्तीफा देत भय और इस्तीफा देवे को कारण उन्होंने बताओ कि हम जल्द से जल्द राज्यपाल से मुलाकात कर भी और भावुक हो तो भाई उनने कही कि हमेशा अग्नि परीक्षा से गुजरे हैं हम और हम अग्नि परीक्षा में हमेशा सफल भई। यही बात कर लेकर उनने इस्तीफा एक बार फिर दो। उनने कही कि जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री हते तो भी हमें केंद्र में मंत्री बनवे बनावे के लाने कही गई थी, लेकिन हमने मना कर दी थी कि हम अपने कर्नाटक की सेवा करें, हम केंद्र में ना जाएं। अब अगली खबर आ रही भैया, धमाकेदार खबर है बिहार से। बिहार में नीतीश सरकार को बड़ो झटका।
मुकेश सहनी ने एनडीए विधानमंडल दल की बैठक से करो किनारा। बिहार सरकार के पशुपालन और मत्स्य मछली विभाग संसाधन मंत्री मुकेश सहनी सहनी ने बिहार विधानमंडल को मानसून सत्र शुरू होत नहीं, नीतीश सरकार को बड़ो झटका दे दो। अब जो तो भैया दुनिया जानत कहते हैं कि होते नेता करत रात अपनो मौका देखो कोलांट खाई गिरगिट घाई रंग बदलवे के लाने नेता जाने जात, अपनो स्वार्थ सिद्ध करवे के लाने भी पार्टी तत्काल में बदल ली, जो तो सभी को जानत है। बड़ो झटका दे दो भाई। सदन में विपक्ष के हमला के खिलाफ रणनीति बनावे और सरकार की उपलब्धियन को सही तरीके से सदन में रखवे के लाने सोमवार को एनडीए विधानमंडल दल की बैठक बुलाई गई थी। लेकिन ये बैठक में सहनी की पार्टी को कोनो विधायक जो विधान परिषद पार्षद सम्मिलित नहीं भो। विकासशील इंसान पार्टी से फिलहाल चार विधायक और एक विधान पार्षद मुकेश सहनी खुद हैं। सहनी के एक कदम ने राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस सहित तमाम विपक्षियन को खुश कर दो और सत्ता पक्ष को चौंका दो। भाजपा से जबरदस्त नाराज हैं भैया मुकेश सहनी अपनी ही पार्टी से। मुकेश सहनी बिहार के बाद उत्तर प्रदेश में अपनी सियासत चमकावे की कोशिश में जुटे हैं। यूपी में निषाद वोटन पे अपनी दावेदारी जता रहे सहनी ने 16 बड़े शहरन में फूलन देवी की मूर्ति लगावे की तैयारी करी थी। इस सिलसिला में वे बनारस पहुंचे तो उन्हें एयरपोर्ट से बाहर नहीं निकलन दो गो। उन्हें बनारस एयरपोर्ट से सीधे कोलकाता लौटा दो गो, बेरंग वापस करो गो। कैसे कि तत्काल पटना और दिल्ली की कोनो फ्लाइट उपलब्ध ना थी। फूलन देवी की तमाम मूर्तियन को भी यूपी सरकार ने जब्त कर लो। इस घटनाक्रम से सहनी बेहद आहत है। मानो जा रहा हो कि उनने अपनी नाराजगी जतावे के लाने पार्टी के विधायकन को एनडीए की बैठक में नहीं जान दो। अब अगली खबर आ रही भैया प्रकृति के प्रकोप की। जब प्रकृति से इंसान टकरा गो और टकरानो विनाश इंसान ही नहीं करो तो प्रकृति कहाँ पीछे हटे। प्रकृति अपनो रुद्र रूप दिखाउत है, अपनी औकात बता दी कि देखो हमारे सामने आदमी की क्या औकात है। जो है भैया खबर हिमाचल प्रदेश से है। हिमाचल प्रदेश में और महाराष्ट्र में प्रकृति को प्रकोप इतना तेज है कि महाराष्ट्र में 116 आदमी मर गए और हिमाचल में नौ ने अपनी जान गंवा दी। एमपी में भी बारिश बहुत जोर को अलर्ट है, बारिश जारी है, मौसम विभाग ने ऐसो अलर्ट जारी करो है।
नई दिल्ली के देश के कई हिस्सों में भारी बारिश हो रही। बारिश को कहर महाराष्ट्र में जारी है। घटना इतनी ज़्यादा घट रही, मरवे वालन की संख्या भी बढ़ के 113 हो गई, जबकि हिमाचल प्रदेश में कुन्नूर जिले में रविवार खां जो भूस्खलन भव है उनमें नौ लोगन की मौत हो गई भैया। दक्षिण भारत के राज्य में केरल में कई जगह बारिश भई, बहुत भयंकर बारिश भई। मौसम विभाग ने राज्य के तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, पथनमिस्ता, मिस्थिता और इडुक्की, कोट्टायम, अलप्पा और एर्नाकुलम समेत कई जिलन में येलो अलर्ट मौसम विभाग ने जारी करो है। मध्य प्रदेश में दिल्ली से भारत को पूर्व अनुमान ई बात से लगाओ तो भारत को मौसम विभाग आईएमडी ने मध्य प्रदेश में भारी बारिश और गरज बिजली चमक भी को अनुमान लगाओ तो भाव राज्य के लाने ऑरेंज अलर्ट जारी करो है। दिल्ली में रविवार खन सवेरे समय उमस भरी गर्मी रही और न्यूनतम तापमान 27.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज करो गो। मौसम विभाग को अनुमान है कि आगे चल के मौसम <clears throat> और खतरनाक हुई है, बारिश गरज के साथ छींटी बारिश होने की संभावना जोर पकड़ रही। मौसम विभाग ने जो भी बताओ कि अब आगे पीछे भी हो सकत मौसम, टेम्परेचर में फर्क आ सकत कि अब है जैसे सैंतीस डिग्री तो काव अड़तीस भी हो सकत और काव घट के चौंतीस भी हो सकत, आगे पीछे मौसम होत रहे, ऐसो मौसम विभाग जानकारी दे रहो। और सामान्य से अब तीन डिग्री तापमान अधिक है इस समय पे। भारत के मौसम वैज्ञानिकों के हिसाब से सोमवार का शहर में येलो अलर्ट जारी करोगे। मुख्य प्रमुख ई के लाने के बादल छाए हैं, शाम के साथ गरज के साथ बारिश होने को अनुमान जताओ जा रहा। मंगलवार का ऑरेंज अलर्ट जारी करोगे है और तेज हवन के साथ में तेज हवा चले और बारिश को अनुमान लगाओ जा रहा हो। उत्तर प्रदेश में भी भैया कल बारिश के आसार हैं। उत्तर प्रदेश में कि कई हिस्सों में रविवार का हल्की बूंदाबांदी भई। आगरा राज्य में सबसे अधिक गर्मी रही, अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री रिकॉर्ड करूगो। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के सोमवार का छुटपुट जगह पे बारिश होने को अनुमान है, जबकि सत्ताईस और अट्ठाईस जुलाई को कछु राज्य में गरज के संगे बारिश होने को अनुमान लगाओ जा रहा हो। राजस्थान में पिछले चौबीस घंटा में प्रतापगढ़, झाड़वाल, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर और बांसवाड़ा जिलन में काफी बारिश भई, बहुत जोरदार बारिश भई। मौसम विभाग के अनुसार पिछले चौबीस घंटन के दौरान सबसे ज्यादा बारिश प्रतापगढ़ के पीपल खूंट में सोलह सेंटीमीटर दर्ज करी गई। हिमाचल में लैंडलाइन की घटना ने नौ की जान ले ली। अकस्मात मौत की गोद में समा गए नौ जने। रविवार का भूस्खलन की कई घटना आई हैं, जिनमें से ये नौ लोगन की जो जानकारी मिली है कि वे खत्म हो चुके भूस्खलन में और तीन जने घायल भये। पुलिस ने बताओ है कि सांगला और छितकुल मार्ग पे बटसेरी के पास कई जगह भूस्खलन भव है। पुलिस ने जो भी बताओ कि टेम्पो पे भारी चट्टान गिरवे की वजह से ऊ में सवार ग्यारह जनन में से नौ की मौत हो गई, दो जने घायल हो गए। उनने पुलिस ने जो भी बताओ है कि इस तरह की एक और घटना, एक व्यक्ति घायल हो गया भूस्खलन के कारण। और महाराष्ट्र में भी भैया मौसम ने भयंकर तबाही मचाई है। महाराष्ट्र के कछु हिस्सन में भूस्खलन भव और बारिश से जुड़ी अन्य घटना के कारण चौबीस घंटा में एक आदमी की मौत हो गई। रविवार का मृतक की संख्या बढ़ के एक सौ तेरह हो गई, जबकि सौ आदमी अब लापता हैं। राज्य सरकार ने जानकारी दी है कि सरकार ने एक बयान में जो भी कही कि घटना में पचास लोग घायल भी भये हैं। एनडीआरएफ ने बताओ कि महाराष्ट्र के तटीय क्षेत्र में वर्षा के कारण भय भूस्खलन के बाद नवासी सौ निकाले जा चुके और तेईस लोग अब लापता हैं, तेईस जने लापता हैं जिनको कोनो पतो नहीं चल पा रहा। आंकड़ों के हिसाब एनडी एनडीआरएफ ने ई इलाकन से कुल नब्बे सौ बरामद करे अभी तक। इनमें से सबसे ज्यादा सैंतालीस सौ रायगढ़ की महाड़ तहसील के सबसे अधिक प्रभावित तालिए गांव से बरामद करे गए हैं। इन तीन जिलन में चौंतीस लोग अभी भी लापता हैं। और भैया अगली खबर है अब जब दिल्ली से। दिल्ली में सौ प्रतिशत क्षमता के साथ शुरू भई मेट्रो बस सेवा थिएटर। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के कमजोर पड़त नहीं भैया पाबंदियन से छूट मिल, मिलन लगी। राजधानी दिल्ली में आज मेट्रो की बसों में सौ फीसदी क्षमता के संगे शुरुआत कर दी गई। संगे संगे दिल्ली में आज पचास फीसदी कैपेसिटी के संगे सिनेमा थिएटर मल्टीप्लेक्स भी खुल गए हैं। बता दें कि राजधानी में अप्रैल और मई में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के दौरान संक्रमण के मामलन में मौतों में अभूतपूर्व वृद्धि भई थी। बहुत आदमी मरे थे, जी के कारण पाबंदी बहुत ज़्यादा लगाई गई थी और सख्ती बहुत ज़्यादा करी गई थी प्रशासन की तरफ से, राज्य सरकार की तरफ से। हालांकि पिछले कुछ दिनों में सुधार आओ, के बाद सरकार चरणबद्ध तरीका से धीरे धीरे शहर खां दोबारा खोल रही है। इसके अलावा दिल्ली सरकार ने शादियों में शामिल होवे वालन की संख्या बढ़ा दी। दिल्ली में अब तक सिर्फ शादी में बीस लोग शामिल हो पाते जिनकी अनुमति दी जाती, अभी खां बढ़ा के सौ आदमी कर दोगो। इसके अलावा घर और कोर्ट के अलावा बाहर बैंक्वेट हॉल में भी शादी कर सकत, मैरिज हॉल से शादी संपन्न कराई जा सकती, ऐसी भी छूट सरकार ने दी है। उते कोविड नियमन को लेकिन पालन करने पर है, मास्क, सैनिटाइजर, सामाजिक दूरी को ध्यान रखने पर है। इसके अलावा अंतिम यात्रा में, शव यात्रा में शामिल होवे वालन की संख्या अब बीस हती, अब ऊखा भी बढ़ा के सौ कर दोगो। वाटर मनोरंजन के जो ये पार्क हैं ये भी खोल दिए गए। दिल्ली में लंबे समय से बंद वाटर और मनोरंजन पार्क को भी सरकार ने खोलने की मंजूरी दे दी। दिल्ली वाले अब घर से बाहर घूमने और सैर सपाटन के लाने इस जगह पे आराम से जा सकत। अब प्रतिबंध हटा लो गो सरकार की तरफ से, लेकिन ध्यान रखने पर है कि आवे वाले आदमी का भैया मास्क जरूरी लगाने पर है, थर्मल स्क्रीनिंग की व्यवस्था भी है, स्विमिंग पूल के अंदर भी सामाजिक दूरी को पालन करने पर है। स्विमिंग पूल खां भी खोलने की मंजूरी मिली है, लेकिन गाइडलाइन को पालन करने पर है, ऐसो प्रशासन को कहबो है। अब जब भैया अगली खबर है विदेश से जुड़ी भई है। अफगानिस्तान में लड़कियन से जबरदस्ती शादी कर रहे तालिबान के आतंकवादी, सेना ने मार गिराए इक्यासी आतंकी। अफगान सेना और तालिबान सेना के खिलाफ भयंकर युद्ध जारी, एक दूसरे के ऊपर जोरदार हमला करे जा रहे। इस सिलसिला में अफगानिस्तान की सेना ने हवाई हमलन के हेलीकॉप्टर की मदद लेवो शुरू कर दी। ए बीच अफगानिस्तान तालिबान के कत्लेआम को मानव अधिकार संगठन द्वारा उठावे के बाद अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय आईसीसी ने जांच शुरू कर दी। बल्ख प्रांत में तालिबान के ठिकानन पे हेलीकॉप्टर से ताबड़तोड़ फायरिंग करी गई। इस ऑपरेशन में तालिबान के इक्यासी आतंकवादी ढेर करे गए, मार दिए गए। अफगान सेना ने जा कार्रवाई करी। दो सौ से ज्यादा जिलन में अफगानिस्तानी अफगानिस्तान के दो सौ से ज्यादा जिलन में तालिबान को कब्जा है और हवाई हमला में आतंकियन के वाहन, गोला बारूद पूरी तरह से नष्ट कर दिए गए। मालूम बहुत चाहिए कि तालिबान को दो सौ से ज्यादा जिलन पे कब्जा कर चुको, अब ऊके कदम बढ़ रहे काबुल की तरफ। इख मुक्त करावे के लाने अफगान सेना ने तालिबान का खदेड़वे की रणनीति पे काम शुरू कर दो। इस बीच तालिबान ने विशेष तौर पर कंधार प्रांत के पाक सीमा से लगे स्पिन बोल्डर बोल्डक शहर में निर्दोष नागरिकन और महिलान के और बच्चन की हत्या कर दी।
सिर कलम करवे की घटनाएं भी भैया सामने आई, जैसे कि जो दुर्दांत आतंकवादी जाने जाते हैं के लाने के आदमी को सर अलग कर दे, गर्दन अलग कर दे धड़ से। तो प्रांतीय अधिकारियन के रिश्तेदार, सेना और पुलिस के कर्मचारियन को पहले हिरासत में लो, फिर गोली से उड़ा दो। और कछु स्थानन में तो भैया इन्हें सर काट के अलग कर दो। आठ और सोलह जुलाई को संघर्ष के दौरान इस क्षेत्र में तालिबान ने सरकार और सेना के जासूसन की खोज करी और तमाम लोगन को मार डालो। जा अगली खबर है भैया टोक्यो ओलंपिक से देश का खुश करवे वाली, गौरवान्वित करवे वाली खबर है जा। टोक्यो ओलंपिक से तीरंदाज दीपिका कुमारी ओलंपिक पदक से लड़ रही दबाव की जंग। तीरंदाजी भारत के लाने उन खेलन में से एक है जिनमें से वैश्विक खेल मंच पे लोगों को काफ़ी उम्मीदें होती, लेकिन इस बार सबसे बड़े मंच पे तीरंदाजन को प्रदर्शन नहीं कर पाए जी के भी हकदार हैं। दीपिका कुमारी 2012 में ओलंपिक में ओलंपिक में अपनी पहली बार भाग लो तो तब से लेकर आज तक भारतीय तीरंदाजी की ध्वजवाहक रही। यही अवधि के दौरान उनने विश्व तीरंदाजी सर, सर्किट में इतनी प्रभावशाली प्रदर्शन करो है कर रही और ओलंपिक में उनसे उम्मीदें आसमान छू रही। उनसे बहुत ही ज़्यादा देश का उम्मीद है। अगर ये उम्मीदें जायज़ हैं और सही हैं तो सवाल बनत है कि पिछले दो ओलंपिक को टोक्यो में अब तक के आयोजन में वो प्रदर्शन देखबे को काय नहीं मिलो। का खेलन के सबसे बड़े मंच ओलंपिक के दबाव को नहीं संभाल पा रहे जी हो रहे हैं। रियो और लंदन ओलंपिक में भाग ले चुकी दीपिका। दीपिका ने लंदन में क्वालिफिकेशन राउंड में शानदार आठवां स्थान हासिल करो, लेकिन मेडल राउंड में जो कछु भव भव चौंकावे वालो हो तो पहले राउंड में भी अपने कम अपने से कम रैंकिंग वाली तीरंदाज से हार गई और वो मैच खत्म होवे तक संघर्ष करते दिखी। सौभाग्य से उस समय उम्र उनके पक्ष में हती। इसे शुरुआती झटका मानद भय उन्हें रियो 2016 से पहले अपने चार वर्षन तक अपनी उम्र और उनकी संग उनकी संगे जी को मत, मतलब हतो कि रियो की निराशाजनक प्रदर्शन से उनकी उबड़ खाबड़ सफर को अंत हुए। तो भैया खबरन में बस इतनो। फिर हम कल आप लोगन के बीच में ताजी खबरन के संगे हाजिर होबी। तो Bundeli chugli रेडियो से राजेंद्र त्रिवेदी खां दो इजाजत। भैया हरो सबे जनन खां हमारी राम राम।